हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आप थंबनेल में देख रहे हैं क्या क्या लिखा हुआ है, कई बड़ी खबरें एक साथ आ रही हैं। RRB NTPC 7th phase का टलना लगभग तय। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसा मैं अभी कल भी आपको बताया था कि कई राज्यों में लॉकडाउन लगे हुए हैं, ठीक है, और वो लॉकडाउन धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं। आपको मालूम है एक एक राज्य बढ़ते जा रहे हैं। अभी मैं कुछ एक्स्ट्रा बताऊंगा जिससे आपको कंफर्म हो जाएगा कि NTPC 7th phase का टलना लगभग तय हो चुका है। और RRB group D के लिए महा आंदोलन, इसके बारे में आपको मैं पहले बता चुका हूँ, फिर मैं बताऊंगा। और group D एग्ज़ाम की गारंटी देने वाले गायब। जी हाँ फ्रेंड्स, जो लोग हर महीने गारंटी देते हैं वो अब धीरे धीरे गायब हो रहे हैं, क्योंकि वो जान रहे हैं कि अभी Group D भी नहीं हो पाएगा। ठीक है, बहुत से लोग मेरे कमेंट बॉक्स में बोलते हैं कि Group D एग्ज़ाम इस महीने होगा, Group D एग्ज़ाम इस डेट से होगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ लोग लिखते हैं। अब वो भी लोग नज़र नहीं आ रहे हैं और ना ही कुछ दिन में नज़र आने वाले हैं। ये वही लोग हैं जो पहले पंद्रह अप्रैल से एग्ज़ाम करा रहे थे Group D का, फिर बोले जुलाई में एग्ज़ाम होगा, फिर बोले अगस्त फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम होगा, फिर बोले अगस्त लास्ट वीक में एग्ज़ाम होगा, और फिर बोलने लगे सितंबर फर्स्ट वीक में होगा। लेकिन अब वो दिन दूर नहीं जब ये लोग सितंबर का भी राग अलापना छोड़ देंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोग सही सुन रहे हैं, लोग सितंबर का भी राग अलापना छोड़ने वाले हैं। फिर कहेंगे अक्टूबर या नवंबर या फिर दिसंबर कहेंगे। मतलब कि इनको एक टॉपिक चाहिए बोलने का, चाहे कोई यूट्यूबर हो चाहे कोई व्यूअर हो। मेरे कमेंट बॉक्स में मैं देखता हूँ लोग ऐसे ऐसे गारंटी लेते हैं, मुझे समझ में नहीं आता है कि क्या हम यूट्यूबर एग्जाम कराएंगे, क्या एग्जाम तो आरआरबी कराएगा ना। आरआरबी तो खुद नोटिस देने के बाद टिक नहीं पाता है, तो हम यूट्यूबर की क्या औकात है कि हम कैसे गारंटी ले सकते हैं कि ये एग्जाम इस महीने हो सकता है, आप खुद सोचिए। ठीक है, तो आरआरबी जब नोटिस दे करके एग्जाम नहीं करा पाता है, तब आप किसी यूट्यूबर पर इतना विश्वास कर लेते हैं कि वो बोला इस महीने एग्जाम होगा तो हंड्रेड परसेंट होगा, जबकि आप उसकी इतनी सच्चाई देख चुके हैं, फिर भी आप लोग ऐसी बात करते हैं। बहुत से यूट्यूबर ने बहुत सी डेट दिया, यहाँ तक कि कई यूट्यूबर ने बोला था कि जून के लास्ट वीक में ही मिनिस्टर एंड आइसोलेटेड कैटेगरीज का रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन आपको मालूम है जुलाई आ गया, आधा बीत चुका है, अभी तक रिजल्ट नहीं आया है। और NTPC 7th phase को लेकर के भी कई सारे डेट दिए गए थे कई यूट्यूबर्स की तरफ से, बट नहीं हुआ। मैं हमेशा कहता हूं फ्रेंड्स कि आप लोग ऑफिशियल साइट पर विश्वास करें, किसी के भी इंटरनल सोर्स पर बहुत ज़्यादा विश्वास ना करें, क्योंकि इससे आप ही का नुकसान होगा। अगर आप लोग हंड्रेड परसेंट किसी के बात पर विश्वास कर लेंगे तो फिर आप कहीं के रहने वाले नहीं हैं। मैं हमेशा कहता हूं आप लोग ऑफिशियल नोटिस का वेट करें। हाँ, अगर कोई पॉसिबिलिटी की बात करता है तो आप मान लें, लेकिन अगर कोई हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता है तो आप बिल्कुल समझ जाइए कि वो झूठ बोल रहा है, केवल व्यूज़ गेन करना चाह रहा है, बाकी कुछ नहीं है। क्योंकि हंड्रेड परसेंट गारंटी तो आरआरबी ले ही नहीं पा रहा है, तो हम और अदर क्या होते हैं, मतलब कौन होते हैं गारंटी लेने वाले। आपको मालूम है सेवन्थ फेज का जब नोटिस आया था तो उसमें प्रपोज प्रपोज्ड वर्ड यूज़ किया गया था, कारण यही था क्योंकि कोरोना था, लॉकडाउन बढ़ने का चांस था, ठीक है। और इसीलिए क्या है कि रेलवे ने भी कभी भी शेड्यूल वर्ड यूज़ नहीं किया, क्योंकि शेड्यूल का मतलब होता है कंफर्म हो उस दिन पे कराएंगे, जबकि शेड्यूल के बाद भी रेलवे पोस्टपोन कर सकता था, वो तो रेलवे के हाथ में है, वो कोई भी डिपार्टमेंट होता है वो उतना उसका अधिकार होता है कि बाद में कुछ भी कर सकता है। जैसे लिखा रहता है नोटिफिकेशन में वैकेंसी हम घटा भी सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं, या वैकेंसी कैंसिल कर सकते हैं, कुछ भी लिखा रहता है। तो यहाँ भी ये पॉसिबल था, बट फिर भी रेलवे ने अपने आप को बचाने के लिए शेड्यूल्ड की जगह प्रपोज वर्ड यूज़ किया, क्योंकि रेलवे को मालूम था कि चांसेस काफ़ी कम है एग्जाम होने के लिए, इस वजह से रेलवे ने ऐसा वर्ड यूज़ किया, ठीक है। लेकिन फिर भी कुछ लोग गारंटी लेते हैं कि Group D सितंबर में होगा, अगस्त में होगा, ये होगा, वो होगा, और मैं वही गारंटी नहीं ले पाता हूँ। तो मुझे लोग कहते हैं कि निगेटिव है, कभी भी चाहता है नहीं एग्जाम हो। तो फ्रेंड्स क्या करूँ, जब सिचुएशन जो जैसा दिख रहा है मैं वैसा बात करूँगा। अभी कोविड इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि अभी एग्जाम होने के कोई चांस दिख नहीं रहे हैं, तो मैं कैसे आपसे कह दूँ। और मैं बार बार कह रहा हूँ, जब तक NTPC 7th Phase नहीं होगा तब तक आप Group D के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं, मैं कई बार कह चुका हूँ, ठीक है। और मैं बात कर रहा हूँ RRB Group D के लिए महाआंदोलन का फ्रेंड्स, तो आपको मालूम है इससे पहले कई सारे आंदोलन चलाए गए जिसका कोई इफेक्ट आपके सामने नहीं आया एग्जैक्टली, ठीक है। लेकिन ये आंदोलन जो होने जा रहा है इसमें पहली बार मैं सपोर्ट कर रहा हूँ, क्योंकि इसकी डिमांड मैं काफ़ी दिनों से कर रहा था। मैं बात कर रहा हूँ friends RRB group D modification link के लिए, इसका डेट रखा गया है अट्ठारह जुलाई, यानी कि परसों रखा गया है सुबह ग्यारह बजे। तो इसमें आप लोग जरूर सपोर्ट करें फ्रेंड्स, क्योंकि अगर एक एक काम निपटते जाएगा तभी आपके एग्जाम डेट के लिए रास्ता खुल पाएगा, अदरवाइज आप ऐसे ही परेशान रहेंगे और कभी भी कुछ हो नहीं पाएगा। तो आप लोग इस ट्विटर कैंपेन में जरूर शामिल हो, ये ऑनलाइन महाआंदोलन है, ठीक है। परसों अट्ठारह जुलाई को, जिसका आपका हैशटैग रहेगा hash R R C underscore group D underscore modification underscore link, यानी R R C group D modification link. R R B group D मत लिख दीजिएगा वहाँ पे आप लोग, नहीं तो क्या होगा ऐसे दो दो हैशटैग चलने लगेंगे तो फिर आपका ट्विटर जो है मतलब ट्वीट जो है ट्रेंड नहीं कर पाएगा, ऐसे प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल सही से लिखना है आपको ताकि ट्रेंड सही कर सके, यानी कि ट्रेंडिंग में आ सके आपका ट्वीट, ठीक है। अब हम बात कर रहे थे क्योंकि NTPC 7th Phase का टनल लगभग तय है, तो हम देख लेते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, मणिपुर में भी लॉकडाउन लग गया, वो भी कंप्लीट लॉकडाउन लॉकडाउन लगा है, टोटल कर्फ्यू। यहाँ पे आप देख सकते हो COVID nineteen Manipur government imposes total curfew for ten days starting July eighteen amid delta variant surge, यानी कि मणिपुर में अट्ठारह से लेकर के अट्ठाईस जुलाई तक कंप्लीट लॉकडाउन, कंप्लीट कर्फ्यू लग चुका है, जहाँ पे केवल दो तीन तरीके लोग छूट दिया गया है। एक जो वैक्सीनेशन कराने जा रहे हैं, या फिर कोविड टेस्ट कराने जा रहे हैं, या फिर किसी का तबीयत खराब है, मतलब कि ये मतलब दो ही तीन कंडीशन में आपको छूट मिलेगा, अदरवाइज आपको घर से बाहर भी नहीं निकलना है। मणिपुर में जो लोग रहते हैं उनके लिए है। तो फिर सोचिए एग्जाम कैसे पॉसिबल हो पाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए क्या लिखा है, only essential services related to vaccination, COVID testing, medical services, water supply, power supply, telecom services, air travel and agricultural activities will be allowed during the curfew period. और यहाँ टोटल कर्फ्यू लग चुका है फ्रेंड्स, आपको मालूम है। देखिए Imphal, with the wide prevalence of the Delta variant of COVID-19, the Manipur government has decided to impose a total curfew for 10 days starting from July 18, यानी कि जुलाई अट्ठारह जुलाई से मतलब कि आपका 10 दिन का पूरा टोटल कर्फ्यू लग जाएगा। There is a need to take stringent measures to break the chain of transmission, यानी कि मतलब कुछ हमें कड़े मतलब लेने की ज़रूरत है, क्या चीज़, कड़ी डिसीजन लेने की ज़रूरत है, मेजर्स लेने की ज़रूरत है, तरीके अपनाने की ज़रूरत है ताकि जो है ट्रांसमिशन का चेन जो है ब्रेक हो सके, ठीक है। Therefore the state government has decided to declare total curfew from July 18 for 10 days, the health department said.
आगे क्या लिखा हुआ है, meanwhile Manipur chief minister N Biren Singh has announced that all the institutions except the essential services will remain close during the curfew period. Further only the people coming out for vaccination and testing will be permitted to venture out. यानी कि जो वैक्सीनेशन या फिर टेस्टिंग के लिए घर से बाहर निकल रहे हैं उन्हीं को केवल अलाउ किया जाएगा। All are requested to cooperate in tackling COVID nineteen, the health department said. तो सभी से रिक्वेस्ट किया जा रहा है हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से कि आप कोऑपरेट करें ताकि हम कोविड नाइन्टीन को टैकल कर सकें। और मैं आपको पहले बता चुका हूं फ्रेंड्स कि जो थर्ड वेव है इंडिया में एंट्री कर चुका है चार जुलाई को ही, और थर्ड वेव जो है और कुछ नहीं है, यही डेल्टा प्लस वेरिएंट जो आया है इसी की वजह से फैल रहा है, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। यही बहुत ज़्यादा संख्या में बढ़ गया है। तो अगर हम बात करें group D exam date के बारे में फ्रेंड्स, तो मैं बता चुका हूँ, पहले तो आप लोग मॉडिफिकेशन लिंक की डिमांड करें जो अट्ठारह तारीख को होने वाला है संडे को, ठीक है। और एग्जाम डेट की जो लोग गारंटी देते हैं आपको मालूम होगा वो लोग कई गारंटी पहले ही दे चुके हैं और एक भी गारंटी पे वो सक्सेस नहीं हुए, एक भी गारंटी उनकी काम नहीं आई है, ठीक है। तो ये भी गारंटी अब काम आने वाली नहीं है। जो लोग चिल्ला रहे थे पच्चीस अगस्त से होगा फिर या फिर सितंबर फर्स्ट वीक से होगा, तो ये भी गारंटी कोई काम आने वाली नहीं है, क्योंकि अभी तो उम्मीद ही नहीं एक सेवन्थ फेज हो पाएगा अपने टाइम पे। तो फिर Group D की हम क्या बात करें फ्रेंड्स, तो हमें तो यही लगता है कि अब Group D जो है नवंबर दिसंबर तक भी खसक सकता है। लेकिन मैं आप लोग से कहूँगा आप लोग प्रिपरेशन करते रहे, जब तक ऑफिशियल नोटिस नहीं आ जाता है तब तक हमें किसी के बात पर विश्वास नहीं करना है, कोई भी बात को हमें अफवाह ही मान के चलना है, ठीक है। तो अगर ऑफिशियल नोटिस आ जाता है कि NTPC 7th phase postpone हो जाता है, फिर से अभी नहीं हो पाएगा, तो फिर समझ लीजिए Group D दिसंबर तक खसक जाएगा लगभग, ठीक है। और जो ये लोग गारंटी देते हैं उनसे उनका प्रूफ मांगिए और प्रूफ कॉल रिकॉर्डिंग मत मांगिए, क्योंकि कॉल रिकॉर्डिंग चक्कर में आप देख चुके हैं कितना नुकसान हो चुका है आप लोग का। मैं कई कॉल रिकॉर्डिंग का फेक दिखा चुका, प्रूफ कर चुका हूँ कितना फेक होते हैं वो सब, कि अपने ही लोग आपस में बात करके बोल देते हैं कि हम आरआरबी से बात की, ये की वो की है। और मैं पहले बता चुका हूँ आरआरबी आपको फ़ोन कॉल पर कभी भी एग्जाम डेट की जानकारी नहीं दे सकता। अगर आप कॉल करेंगे तो यही कहेंगे आप लोग साइट चेक करते रहे, ठीक है। तो अभी आप लोग Group D वाले अभी केवल प्रिपरेशन पे फोकस करें, अभी एग्जाम डेट के चक्कर में ना पड़े और अभी केवल मॉडिफिकेशन लिंक की मतलब डिमांड करें ताकि बाकी का भी भला हो सके। जो चार साढ़े चार लाख कैंडिडेट्स बचे हुए जो मॉडिफिकेशन लिंक के लिए परेशान है, जो कोर्ट में फंसे हुए हैं, ठीक है, जिनका मामला फंसा हुआ है, वो भी आपके साथ आ सके, वो भी एग्जाम में बैठ सके, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you, जय हिंद, जय भारत।